हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में, कुछ ऐसे शेयर्स के बारे में जिनकी मार्केट प्राइस जो अभी है वो पचास रुपये के अंदर अंदर है और ये स्मॉल या मिड कैप की कंपनी से छोटे शेयर्स हैं ये, और स्टडी पर्पज़ के लिए ये वीडियो बनाया गया है। अगर आप नए इन्वेस्टर हैं, नया नया डीमेट अकाउंट खुलवाया है तो आप ऐसे स्टॉक्स पे जा सकते हैं और इन छोटे स्टॉक्स को बाय करके थोड़ा थोड़ा मुनाफा आप कमा सकते हैं, जिससे stock market को लेकर के, इन्वेस्टिंग को लेकर के आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्ट होगा और आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। ठीक है, तो देखिए स्टडी पर्पज़ के लिए है ये वीडियो। हाँ, और स्टॉक्स के बारे में मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले हमने ये जो स्टॉक्स चूज़ किए हैं पचास रुपये के नीचे नीचे वाले, वैसे पचास रुपये के नीचे तो बहुत सारे स्टॉक्स हैं, जो हमने चूज़ किए हैं पांच स्टॉक्स, उसके पीछे का जो ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य है, वो हमने ये देखा है कि इनका जो चार्ट पैटर्न है वो हमेशा पॉजिटिव रहा है। पॉजिटिव कहने का मतलब ये है कि हमेशा ऊपर नहीं चढ़ा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है, लेकिन ओवरऑल ऊपर जा रहा है। जैसे कोई शेयर है दस रुपये का, बारह रुपये गया, वापस दस रुपये आ गया, फिर पंद्रह रुपये गया, फिर तेरह रुपये आ गया, फिर अठारह रुपये गया, फिर पंद्रह आ गया, फिर पच्चीस रुपये चला गया, लेकिन वापस बीस पे आ गया। तो ऊपर नीचे होता है, लेकिन ओवरऑल देखोगे तो आप दस से बीस पच्चीस पे पहुँच चुका है वो। तो इस तरीके के ये जो चार्ट पैटर्न होते हैं इनको पॉजिटिव चार्ट पैटर्न बोलते हैं। अगर ये स्टॉक आपको 52 वीक के लो के आसपास में दिख जाए तो आपको इसमें इन्वेस्ट कर देना चाहिए और थोड़ा ऊपर जाते ही आपको इसको बेच करके अपना बेनिफिट या जो मुनाफा है वो बुक कर, प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। लेकिन आप इस कंपनीज के एनालिसिस बहुत अच्छे से खुद कर सकते हैं, वो भी सीखें। एनालिसिस के ऊपर हमने अलग से वीडियो बना रखा है। अभी हम आपको सिर्फ इतना बताएंगे, राहुल ये पांच स्टॉक ढूंढ के लेके आए हैं, तो राहुल सिर्फ आपको इतना बताएंगे, उस स्टॉक का नाम बताएंगे और उसकी करंट मार्केट प्राइस, 52 वीक हाई और 52 वीक लो। ठीक है, ओके, चल, चलिए राहुल, आप सबसे फर्स्ट स्टॉक बताइए।
अ, सबसे पहला स्टॉक है हमारा गोती प्लास्कॉन, जिसका अभी करंट प्राइस चल रही है बीस रुपये और इसका 52 वीक लो देखेंगे तो इसका सत्रह रुपये अस्सी पैसे इसका 52 वीक लो है और हाई की बात करें तो इसका इकतीस रुपये पचहत्तर पैसे हाई है इसका।
सत्रह इकतीस, अभी इक्कीस रुपये के आसपास चल रहा है, बीस इक्कीस चल रहा है, लो के आसपास है, इसमें आप डाल सकते हैं। लेकिन अभी मार्केट बहुत ओवर वैल्यूड हो चुका है, तो गिरेगा तो सारे स्टॉक थोड़े बहुत नीचे जा सकते हैं, तो एक दो दिन आप इंतजार कर सकते हैं। इस स्टॉक को लिख के रख दीजिए। नेक्स्ट स्टॉक की ओर बढ़ते हैं।
हमारा नेक्स्ट स्टॉक है एग्रोफोस और अभी इसकी करंट प्राइस अड़तीस रुपये अड़तीस थर्टी नाइन के करीब चल रही है और इसका लो, इसकी लो की बात करें तो पंद्रह रुपये अस्सी पैसे इसका लो है और हाई इसका सेवेंटी सिक्स रुपये हाई है इसका।
तो अड़तीस, ठीक है ना, ना मतलब एवरेज लग रहा है ये तो, ना लो के करीब है ना हाई के करीब है, बीच में लटका हुआ है। तो देखिए अगर गिरे तो खरीद सकते हैं आप। नेक्स्ट स्टॉक की बात कर लेते हैं, कौन सा है थर्ड नंबर?
थर्ड नंबर हमारा स्टॉक है अंजनी फूड और इसके अभी करंट प्राइस चौबीस रुपये चल रही है और हाई की बात करें तो ये चालीस रुपये इसका हाई है और लो की बात करें तो तेरह रुपये इसका लो है।
ये भी बीच में है, चालीस, तेरह और बीच में है चौबीस रुपये, ठीक है, ओके नेक्स्ट।
और हमारा नेक्स्ट स्टॉक है एंजल फाइबर और इसकी अभी करंट प्राइस की बात करें तो सत्ताईस रुपये लगभग अट्ठाईस के करीब चल रहा है, अट्ठाईस पंचानवे। और इसके लो की बात करें तो बीस रुपये इसका लो है और हाई इसका पैंतालीस रुपये है।
तो ये तो लो के करीब लग रहा है मुझे, है ना, तो हो सकता है थोड़ा गिरे लेकिन ऊपर जाने के चांसेस इसके होते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट पांचवा स्टॉक,
आ, हमारा पांचवा स्टॉक है मेडिकैप मेडिकैप लिमिटेड और इसके हाई की बात करें तो इसका हाई है नाइन्टी वन रुपीज़ इसका हाई है और लो अड़तीस रुपये है और अभी इसकी करंट प्राइस चल रही है पैंतालीस रुपये पैंसठ पैसे।
तो पैंतालीस रुपये यानी कि पचास से नीचे हो गया। तो मैंने यही बोला था आपको, हाँ इनके हाई वगैरह ऊपर हो सकते हैं लेकिन अभी ये पचास से नीचे चल रहे हैं, तो आप इनके बारे में और एनालिसिस कर सकते हैं। इन स्टॉक के नाम बता दिए, एनालिसिस कैसे करना है उसका वीडियो का लिंक भी हम मैं यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा, इस पर आप क्लिक करके हमारा वो एनालिसिस वाला वीडियो भी देख सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Comment, like, share, subscribe and support करते रहिए। Good bye, thank you.